अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ बहुत ही मज़ेदार shahitukda की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, वो भी घर की बनी रबड़ी के साथ, जो खाने में ये shahitukda थोड़ा क्रिस्पी भी रहता है और बहुत अच्छा लगता है। तो हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले दूध का एक गाढ़ा घोल शीरे जैसा तैयार कर लेंगे, जिसके लिए एक लीटर दूध ले लिया है और इसमें एक गिलास पानी डाल दिया है। पानी इसलिए कि बॉयल होने पे पानी जले, दूध नहीं। अब यहाँ पे ऑरेंज कलर का फूड कलर है, ये डाल दिया है। मेरे पास ऑरेंज कलर था इसलिए डाला, आप रेड फूड कलर डाल दें। और यहीं पे डालेंगे डेढ़ कप शक्कर। शक्कर यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा जाएगा क्योंकि हल्का सा चटचटा शीरे जैसा बनाना है। अब हाई फ्लेम पे इसे एक बॉयल देंगे और लो टू मीडियम करके इतना पकाएंगे कि ये गाढ़ा हो जाए। इसे कंटिन्यूअस चलाने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ी थोड़ी देर पे ऐसे इसे चला देंगे। मिल्क यहाँ पे थोड़ा गाढ़ा हो गया है, हाफ से भी कम हो गया है और इसे पकते हुए पच्चीस टू तीस मिनट लग जाते हैं क्योंकि स्लो फ्लेम पे रहता है। और इसे आप पहले भी तैयार करके रख सकते हैं। यहाँ पे तार नहीं है पर छूने पे हल्का सा थोड़ा सा गाढ़ा सा दूध जैसा फील हो रहा है, तो इतना ही रखेंगे क्योंकि ठंडा होके थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाएगा, तो इतना रखना ज़रूरी है। तो आप फ्लेम को बंद कर देते हैं। यहीं पे चाशनी में डाल देंगे दो टेबल स्पून ड्राई कोकोनट और इसी में डाल देंगे एक टेबल स्पून भर के इलायची पाउडर जो शक्कर के साथ पीस लिया है, और एक इलायची ऐसे ही खोल के डाल दिया है। इसको थोड़ा सा बस मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे एक पैकेट ब्रेड ले लिया है, इसका ब्राउन पार्ट हम ये नहीं निकालेंगे, ये फ्राई होने के बाद क्रिस्पी लगता है, तो इसको ट्रायंगल शेप में काट लेते हैं। सारे ब्रेड को काट लिया है, अब इसको फ्राई करना शुरू करते हैं। यहाँ पर ऑयल को अच्छा गर्म कर लेंगे, उसके बाद फ्लेम को मीडियम करके सारे ब्रेड को फ्राई करना शुरू करेंगे। ऑयल का टेम्परेचर अच्छा होना चाहिए, बहुत कम टेम्परेचर पे नहीं फ्राई करेंगे, नहीं तो ब्रेड बहुत सारा ऑयल एब्जॉर्ब कर लेगा। और इसे अच्छा गोल्डन होने तक फ्राई करना है ताकि ये बिल्कुल करारा रहे ब्रेड सारे। तो सारे ब्रेड को हम ऐसे ही अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। अच्छा गोल्डन फ्राई करना है, ये देखिए ये कलर आना चाहिए। सारे ब्रेड को यहाँ पे फ्राई कर लिया है। अब ये ब्रेड पूरी तरह ठंडा हो गया है। अब यहाँ पे जो हमने शीरा बना के रखा था उसको थोड़ा सा गर्म करेंगे। जब ये गर्म हो जाएगा अब फ्लेम को यहाँ पे बंद कर देंगे और एक एक ब्रेड डाल के उलट पलट के इस पे जो दूध का शीरा वो लगाना शुरू करते हैं। ये देखिए थोड़ा सा गाढ़ा है तो इसके अंदर छोड़ना नहीं है, बस उठा के और ऐसे थोड़ा टेढ़ा करके जो एक्स्ट्रा है मिल्क उसको निकाल देना है। इससे ये जो हमारा shahitukda बहुत ही क्रिस्पी रहता है। अगर आपको थोड़ा सॉफ्ट पसंद है तो इसको थोड़ी देर के लिए ऐसे मिल्क में छोड़ दीजिए तो ये softshahituka बन जाएगा।
और ऐसे एक एक करके सारे डाल लेते हैं। और ये थोड़ा सा गाढ़ा रहता है तो इसको सॉगी नहीं होने देता है ब्रेड को। इसके ऊपर एक पतला सा लेयर हो जाता है जो बहुत ज़्यादा मीठा भी नहीं लगता है। अब यहाँ पे हमने बहुत ही मज़ेदार खुरचन वाली रबड़ी बनाई है। इसका video अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके देखिए, बहुत ही अच्छे से बन जाता है और बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। तो सारे शाही टुकड़ों पे हम अच्छे से लगा देंगे। यहाँ पे ये शाही टुकड़ा बिल्कुल भी ज़्यादा मीठा नहीं रहता और ये रबड़ी भी बहुत सेमी स्वीट बनी है। तो यहाँ पे सब पे लगा देंगे बहुत अच्छे से। दो ट्रे में हमने शाही टुकड़े को लगा लिया था और दोनों में ही रबड़ी लग गया है। अब यहाँ पे इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। ये शाही टुकड़ा खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। इसे आप थोड़ी देर रख के भी खाएंगे तो भी ये क्रिस्पी रहता है। अगर आपको softshahituka पसंद है तो आप फ्लेम को ऑन करके फिर शीरे में डाल के थोड़ी देर छोड़ दें। और इसमें शीरे का भी बहुत कमाल रहता है, वो ना बहुत पतला रहता है ना बहुत ही चाशनी वाला रहता है, उसकी वजह से शाही टुकड़े में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो आप सेम रेसिपी शाही टुकड़े की ट्राई करिएगा, आपको भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट भी करें। Thanks for watching.